नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन ढाकला। दोस्तों, काफ़ी समय बाद आज आपसे बातचीत हो रही है और कुछ बातें थी मेरे दिमाग में जो शायद आप लोगों से डिस्कस करनी ज़रूरी थी और कुछ ऐसी सामाजिक बातें और कुछ ऐसे विषय हैं जिनसे आप लोगों को रूबरू कराना मुझे लगा कि ज़रूरी है। दोस्तों, पहली बात कि आप देख रहे हैं पिछले करीब तीन महीने से पता नहीं क्या ऐसी भगवान की तरफ से भगवान हमसे नाराज़ हैं या पता नहीं क्या ऐसा इशू आ रहा है कि आपने देखा कि सबसे पहले गांव टोंठा से एक हमारा भाई अमेरिका में गोलियों का शिकार हुआ। उसके बाद गांव बस्तली से एक भाई को कैंसर डिटेक्ट होने की खबर लगी और उसके बाद बस्तली गांव से जो हमारा एक भाई था पहलवान जी, वो वहाँ पर एक्सीडेंट का शिकार हुए यूएसए में। उसके बाद एक और घटना घटी अमेरिका में ही, जिसके बारे में ज़्यादा जानकारी मेरे पास नहीं है, लेकिन कल की बात है कि गांव चोरकारसा से एक भाई जो कि ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में रहता था, वो भी वहाँ पर एक दुर्घटना का शिकार हुआ। तो दोस्तों देखिए, इन घटनाओं को रोका नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी एक ये चिंता का विषय है। ये जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चों की मैंने आपसे बात की, जो भी हमारे ये नौजवान थे, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर रोज़गार की तलाश में दूसरे देशों में गए, अपना घर छोड़ के गए और इन हालात का शिकार हुए। आप लोगों ने दिल खोल के जो जितना कर सकता है, उसका जो बच्चे का अपना एक फ्रेंड सर्कल होता है, वो चाहे यहाँ पे हो चाहे वहाँ पे हो, और इसके अलावा जो भी आपका गांव था, जिस भी गांव से ये बच्चे संबंध रखते थे, ये गांव वाले भी आगे आए और इन गरीब परिवारों की काफ़ी अच्छी मदद जो हो सकती थी वो मदद इन लोगों ने की। हाँ, एक केस ज़रूर कहीं ना कहीं इस तरह से रह गया जिस बारे में हम कुछ नहीं कर पाए और उसके लिए भी कहीं ना कहीं कुछ राजनीतिक दल या राजनीतिक व्यक्ति उसके लिए जिम्मेवार हैं। मैं अगर बात करूं कालराम गांव के अभिषेक की, जिसके बारे में आप सब लोग भूल चुके होंगे, लेकिन मैं अभी तक नहीं भूला। उसके बारे में कोई भी जानकारी अब तक प्राप्त नहीं हुई और उसके बारे में बहुत सारे झूठे आश्वासन कि हम ये करेंगे वो करेंगे किए गए, लेकिन आज तक वही ढाक के तीन पात वाली बात, आज तक उस विषय में कुछ भी कंक्रीट नहीं किया गया और परिवार को उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, कोई उसकी बॉडी के बारे में जानकारी नहीं है, कोई जानकारी उन हत्यारों के बारे में नहीं है जिन लोगों ने एक गांव के निवासी होने के साथ साथ उस बच्चे की वहाँ पर निर्मम हत्या की।
दोस्तों, ये तो थी एक सामाजिक बात और इस बारे में हमें मिलजुल कर सोचना चाहिए कि किस तरह से इन दुखी परिवारों की हम मदद कर सकते हैं। जब भी ऐसी कोई घटना घटती है तो बहुत सारे अलग अलग विचार निकल कर आते हैं। डिपेंड करता है कि घटना कहाँ पे घटी, क्या हुआ, कि भाई की बॉडी को कैसे वापस लाया जाए, क्या सरकार इस बारे में कोई मदद करेगी। और मैंने जैसे पहले कहा कि सभी परिवार कहीं ना कहीं एक गरीब परिवार होते हैं, समाज इनकी मदद को आगे आता है, उसके लिए फिर गो फंड बनाना पड़ता है, फिर मीडिया वहाँ पर जाता है। कल चोर कारसा की बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैं दिन में वहाँ पर पहुँचा तो मेरे साथ एक पत्रकार भी थे, बहन जी थी पत्रकार, और उन्होंने बेखूबी वहाँ पर अपना वीडियो रिकॉर्डिंग की। आपको पता है दोस्तों, देखिए मीडिया का काम है घटना को दिखाना, और जब वो मीडिया कर्मी जो बच्चा है उसके बहनों से और उनके जो महिलाएं थी परिवार में उनसे बात कर रहे थे, तो बड़ा एक ऐसी मतलब ऐसा एक सीन क्रिएट हुआ जिससे कहीं ना कहीं हमारी आंखों में भी पानी आ गया। और उसके बाद मैं भी वहाँ पर वीडियो बनाने गया था, लेकिन मुझे लगा कि अब ये बनाना, वीडियो बनाना यहाँ पर ठीक नहीं है। तो इन घटनाओं से कैसे निपटा जाए और किस तरह से इन घटनाओं में कमी आए, ये कहीं ना कहीं सोच का विषय है। और जहाँ तक बात करें समाज की, समाज को अगर जागृत करते रहें, किन बातों को उठाते रहें, तो कहीं ना कहीं कोई शोर सुनाई देता है, कोई बातचीत सुनाई देती है। अन्यथा कोई भी किसी के बारे में बातचीत करके राज़ी नहीं है, कोई किसी की मदद करके राज़ी नहीं है। ये एक ऐसा एक माहौल कहीं ना कहीं क्रिएट हो गया है। तो मैं समाज के उन बुद्धिजीवी लोगों से, समाज के ऐसे लोगों से जो कहीं ना कहीं फ्री हों, आज़ाद हों अपनी पारिवारिक जिम्मेवारियों से, क्योंकि परिवार की जिम्मेवारी से अगर कोई व्यक्ति आज़ाद है और उसका परिवार सुखी है, सेटल है, तो ही मुझे लगता है कि समाज के बारे में कोई सोच सकता है। अन्यथा बहुत मुश्किल रहता है कि आपके घर सही नहीं है और आप सामाजिक बातें करें। तो पहला विषय ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, हमारा समाज यहाँ पर ख़त्म होता जा रहा है। मैं कहूँगा ये कहना अतिशयोक्ति नहीं है, गलत नहीं है कि आने वाले 20-30 साल में शायद हमारा समाज, जितने भी हमारे गांव हैं आज की डेट में, युवा वर्ग तो अभी से ख़त्म है, कहीं दिखाई नहीं देता। शादी विवाह की वो नज़ारे, वो जिस तरह से पहले युवा इकट्ठे होते थे, रिश्तेदार आते थे और एक माहौल बनता था, वो कहीं ना कहीं अब ख़त्म हो गया है। हर चीज़ चेंज होती जा रही है। तो एक ये गंभीर विषय है। इस बारे में सब लोगों को, चाहे वो राजनीतिक से हों, चाहे वो सामाजिक हों, हम सब लोगों को मिलकर कहीं ना कहीं सोचना चाहिए। इस मामले में आप क्या सोचते हैं, क्या समाज कर सकता है, क्या एक व्यक्तियों का समूह कर सकता है, इस बारे में आप अपने विचार फ़ोन करके या कमेंट में ज़रूर दें।
दोस्तों, दूसरी बात, फिर वही बात निकल कर सामने आती है कि करीब शायद दो महीने होने को आए हैं रोड महासभा की जो कार्यकारिणी थी उसने इस्तीफ़ा अपना दे दिया। और ये इस्तीफ़ा इसलिए दिया गया था कि जो चुनाव हैं, पिछले साल भी शायद आज की डेट में ही एक सर्कुलर चुनाव के लिए निकाला गया था। मैं सुबह फेसबुक देख रहा था, जो जो एक अखबार की कटिंग थी, जो एक सर्कुलर था, शायद मेरे सामने निकल के आया। तो आज ही के दिन इलेक्शन की शुरुआत हुई थी। It means कि अगर अभी तक शुरुआत नहीं हुई है तो आने वाले जो समय है 21 फरवरी शायद, तब तक महासभा का चुनाव नहीं होगा, ये कन्फर्म है। और जहाँ तक बातें सुनने में आ रही हैं, कोई इस विषय में बात नहीं कर रहा। जो प्रधान पद के लिए उम्मीदवार हैं वो भी बात नहीं कर रहे, कोई आवाज़ नहीं उठ के आ रही। और जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जो घरौंडा की एसडीएम है मैडम, उनको हमारा एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त किया गया है। और आपको पता है कि एक सरकार सरकारी अधिकारी के पास आज की तारीख में इतना काम है कि शायद सोचने के बाद भी वो इतना समय ना निकाल पाएँ। और दूसरी बात दोस्तों, ये हमारे समाज का चुनाव था, हमारे आ, कोई इसमें ऐसा नहीं था कि कोई हल्ला गुल्ला था या कोई वार्डबंदी में कमी थी, क्योंकि आपको पता है कि जो चुनाव होंगे इस बार के वो पिछली वार्डबंदी पर ही होंगे। और कार्यकारिणी ने, प्रधान जी ने भी इस्तीफ़ा इसलिए दिया था ताकि किसी तरह का कहीं पे भी कोई विरोध ना हो और आप अपनी पसंद से अपनी नई कार्यकारिणी, नया प्रधान समय पर इस सभा को दे सकें, क्योंकि हम देख चुके हैं कि पिछली बार की तरह खाली एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त होने की वजह से जो चुनाव था वो करीब तीन साल लेट हुआ और बहुत सारी कंप्लेंट्स और बहुत सारी ऐसी चीज़ें निकल के आई जिनकी इस बारे में इस टर्म में शायद संभावना कम थी। लेकिन राजनीतिक दबाव के चलते बिल्कुल इसमें हंड्रेड परसेंट राजनीति है। कहीं ना कहीं सरकार की भी ये मंशा है, सरकार को जो फीडबैक दी गई वो फीडबैक ये दी गई, पता नहीं किन लोगों ने ये फीडबैक दी, बिल्कुल गलत फीडबैक है। लोगों को हर बात में कहीं ना कहीं राजनीति नज़र आती है और समाज का उत्थान नज़र नहीं आता। समाज के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, सभी राजनीतिक दलों के साथ मिलकर, सब लोगों के साथ एक समन्वय बनाकर इस समाज को कहाँ पर पहुँचाया जा सकता है, इस बारे में लोग नहीं सोचते। सिर्फ अपनी कुर्सी, अपनी बात और सिर्फ राजनीति कहीं ना कहीं निकल के आती है। तो ये जो सभा है इस बार भी कहीं ना कहीं राजनीति की भेंट दोबारा से चढ़ गई जो नहीं चढ़नी चाहिए थी। और जिस तरह से मैं फिर वही कहना चाहूँगा, देखिए एडमिनिस्ट्रेटर बिल्कुल हमारे समाज से होना चाहिए था। और चाहे वो जिस तरह से कहते हैं लोग कि सभा दो धड़ों में बटी हुई थी, दोनों जो धड़े लगा लो और जो भी इक्कीस सदस्यीय कार्यकारिणी थी या समाज था, वो डॉक्टर समर सिंह जो कि अंजनथली का विश्वविद्यालय है वहाँ से रिटायर्ड हैं, उनको अपना एडमिनिस्ट्रेटर लगाने के लिए राज़ी थे सभी लोग, लेकिन एक भी नहीं सुनी गई। और राजनीतिक प्रभाव कहाँ से हो सकता है, किन लोगों का हो सकता है, किन लोगों को इस सभा से, सभा के प्रधान से या यहाँ के कार्यों से दिक्कत थी, ये जग जाहिर है। और उन लोगों ने फिर एक राजनीति खेलते हुए कहीं ना कहीं जो घरौंडा की एसडीएम है उनको यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर सरकार के कहने से नियुक्त करवाया, जो कि डॉक्टर समर सिंह हो सकते थे, कोई और भी हो सकता था। ऐसा नहीं है कि इस समाज के अंदर पढ़े लिखे या gazetted A one class officers होते हैं जो, उनकी कमी है, लेकिन फिर भी राजनीति करते हुए ताकि सभा के चुनाव लेट हों और अपनी मनपसंद के व्यक्ति को लाने के लिए इस सभा में गड़बड़ियाँ की जा सकें और अपने हिसाब से चीज़ों को चलाया जा सके। एडमिनिस्ट्रेटर जो कि एसडीएम है घरौंडा से, उनको लगाया गया। पहली गलती तो ये है कि कहीं ना कहीं अपने समाज से व्यक्ति होना चाहिए, क्योंकि जो अपने समाज से व्यक्ति होगा, क्योंकि हमारा समाज ऐसा नहीं है कि खाली करनाल में फैला हुआ है और ये चुनाव इतना इजी है, इतना आसान है। इसके लिए कहीं ना कहीं भौगोलिक स्थिति के साथ साथ सामाजिक परिस्थितियों का जानना भी उस व्यक्ति के लिए बहुत ज़रूरी है जो इस सभा को एडमिनिस्ट्रेट करे अगले प्रधान पद के चुनाव होने तक। और चलिए ये भी बात मान लेते हैं कि चलिए होता है, दूसरी जो सभाएं हैं वहाँ पर भी इस तरह से जो सरकारी अधिकारी हैं उनको नियुक्त किया जाता है, लेकिन जो समाज की एक भावना थी, जन भावना थी, जिस तरह से पिछले बार भी आपको पता है कि एक जो एडमिनिस्ट्रेटर आए थे दूसरे समाज से आए थे, लेकिन उन्होंने यहाँ के माहौल को देखते हुए शायद एक भी दिन यहाँ पर रहना गुजार गवारा नहीं समझा और उन्होंने अपना रिज़ाइन दे दिया। तो दोस्तों आप खुद समझ सकते हैं राजनीति कहाँ हो रही है, ये आपको पता चल जाएगा। करीब 20 दिन शायद हो गए हैं, एग्जैक्ट डेट तो मुझे नहीं मालूम अभी, लेकिन 20 दिन से आज तक कोई भी ऐसा कार्य सरकारी अधिकारी जो एडमिनिस्ट्रेटर साहिब हैं वो ना तो यहाँ पर आज तक आए, क्योंकि मेरी खुद बात जो यहाँ पर मैनेजर हैं जो प्रदीप हैं उनसे मेरी खुद बातचीत हुई, उन्होंने सारी चीज़ें मुझे बताई। जो यहाँ की जो सैलरीज़ हैं वो भी कहीं ना कहीं कैश से दी जा रही हैं, और जितना इस चीज़ में लेट होगा कहीं ना कहीं जो गड़बड़ियाँ हैं वो होने की संभावना हो सकती है। देखिए हम ये एक सरकारी संस्था है, अपना सामाजिक संस्था है, और बहुत सारे लोग जब इस तरह से अपना खुले तौर पर वो होंगे, कौन मैनेजर कहाँ पर क्या काम कर रहा है, कौन अधिकारी जो भी हमारे यहाँ पर पदाधिक वो मतलब पोस्ट पे लगाए हुए हैं, हमने मैनेजर लगाए हुए हैं, सेवादार लगाए हुए हैं, सब अपने हिसाब से काम कर रहे होंगे। कहाँ पर कमरे दिए जा रहे हैं, कभी कमरे नहीं दिए जा रहे, कोई इसकी पूछताछ करने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। तो इन चीज़ों का क्या नुकसान नहीं हो रहा? आप हमेशा बात करते हैं कि समाज का नुकसान होता है, तो अब आवाज़ क्यों नहीं उठाते आप? आप जो सभा के चुनाव के लिए लोग इंटरेस्टेड हैं, जो किसी भी पद के लिए हों, शायद पचास सौ लोग ऐसे ज़रूर निकल कर सामने आएंगे जब चुनाव होंगे, लेकिन आज की तारीख में सबके मुंह में दही जमी हुई है, कोई कुछ नहीं बोल रहा, किसी को किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ अपने चुनाव से लेके उन चीज़ों से मतलब है। अपनी सेटिंग में सभी लोग शायद लगे हों, मुझे नहीं पता ऐसा क्या हुआ, लेकिन लगता ऐसा ही है। तो सभा का दोस्तों नुकसान हो रहा है, आपको आवाज़ उठानी चाहिए। और मैं जो एडमिनिस्ट्रेटर साहिब हैं उनसे भी हाथ जोड़कर मेरी प्रार्थना है कि वो नियुक्त हो गए हैं, उनको भी अपनी जिम्मेवारियाँ समझनी चाहिए और उनको ये समझना चाहिए कि ये एक बहुत बड़ी सभा है, ये कोई छोटी सभा नहीं है जिसका विस्तार कहीं ना कहीं हरियाणा से लेकर दिल्ली और उत्तर प्रदेश उत्तराखंड तक है। और बारह हज़ार हमारे मेंबर हैं, साढ़े दस ग्यारह लाख जितनी भी हमारी आज की डेट में पॉपुलेशन है। और ये चुनाव किस तरह से जल्दी हों ताकि सभा के जो कार्य हैं, आपको पता है कि असंध धर्मशाला निर्माणाधीन है और डेफिनेटली अगर यहाँ पर प्रधान नहीं होंगे और शायद एडमिनिस्ट्रेटर साहब को भी ये पावर नहीं होती, और अगर होती है तो वो लोग भी इस चीज़ को बचते हुए कि कहीं कोई गड़बड़ ना हो, इस चीज़ से कहीं ना कहीं अपने आप को दूर रखते हैं। और जिस तरह से कोई चेक काटना है, कोई बड़ा फैसला लेना है, कोई बड़ा काम करना है, तो उससे वो कहीं ना कहीं दूरी बना के रखते हैं। तो हाँ, हम उनसे भी प्रार्थना करते हैं, हम समाज से भी प्रार्थना करते हैं, हम बुद्धिजीवी लोगों से भी प्रार्थना करते हैं। इवन आज हम धर्मशाला में आए थे, थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो भी डाली, उस वीडियो में आपने देखा होगा कि जो ई लाइब्रेरी का निर्माण कार्य है वो स्टार्ट हो गया है। वो भी शायद इसलिए स्टार्ट हुआ क्योंकि जो वो कार्य है वो एक ग्रांट के ऊपर आधारित है और जो ये ग्रांट है, ये जो ग्रांट है ये ऑलरेडी अलॉट हो चुकी है और जो यहाँ पे एडीसी साहब हैं उनके थ्रू ये कार्य चलता है, तो ठेकेदार अलॉट हो चुका है। और रोड एम्प्लॉय एसोसिएशन और इसके साथ साथ रोड महासभा अपना कार्य जो कार्यकाल था उसको पूरा होने के बाद भी कहीं ना कहीं इसमें इंटरेस्ट लिए हुए हैं और ये निर्माण कार्य जो है वो यहाँ पर चल रहा है। तो दोस्तों ये देखिए आवाज़ उठाने की बात है, सोचने समझने की बात है। बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेके हम हमेशा चुप रहते हैं और कहीं ना कहीं जो मुद्दे हैं, जो जनहित के मुद्दे हैं, सामाजिक मुद्दे हैं, इन लोग इन मुद्दों पर हमें कहीं ना कहीं बातचीत करनी चाहिए। और बिल्कुल ये एक हॉट इशू है आज की तारीख में कि जो समाज है, चाहे दूसरे देशों में काम हो या ना हो, फिर भी एक लत लगी हुई है हमारे नौजवानों को। आपको पता है, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, शायद हफ्ते पहले की बात है, हमारे बरसाना का एक नवयुवक, शायद बीस बाईस साल उसकी उम्र रही होगी, तीन बार असफल होने के बाद अमेरिका की जो डोंकी लगाते हैं या विदेश में जाना चाहता था, वो नहीं लग पाया, उसकी डोंकी नहीं लग पाई, वो वहाँ पर जाने में कामयाब नहीं हो पाया, तो इसलिए उसने नहर में कूद कर छलांग लगा ली। और बहुत सारे बच्चे कहीं ना कहीं मानसिक तनाव में हैं और हर माँ बाप जिसके बच्चे आज की तारीख में ग्यारहवीं में हैं, बारहवीं में हैं, वो बिल्कुल चिंताग्रस्त हैं, बिल्कुल सोच रहे हैं कि इन बच्चों का भविष्य क्या होगा। भविष्य भविष्य यहाँ पर भी हो सकता है, सब कुछ यहाँ पर हो सकता है, लेकिन एक जब भेड़ चाल चलती है, हर व्यक्ति, मैं किसी एक समझदार व्यक्ति से बात कर रहा था इस बारे में, क्योंकि मैं भी इस समस्या से कहीं ना कहीं ग्रसित हूँ आज की तारीख में, तो उन्होंने कहा कि जिस तरफ समाज चल रहा है आपको भी वहीं पर चलना चाहिए, अगर आपका बच्चा बाहर नहीं गया तो आप यहाँ पर पिछड़ जाएंगे। तो इस तरह की मानसिकता हम सब लोगों की हो चुकी है और ये मानसिकता कहीं ना कहीं बिल्कुल दोस्तों देखिए, पलायन प्रकृति का नियम है। और जिस तरह से लोग कहते हैं, कुछ कहते हैं कि हम तो महाराष्ट्र से आए हुए हैं, जिसको हम तो नहीं मानते, लेकिन कुछ कहते हैं कि हम बादली से आए हुए हैं। थोड़े दिन बाद, बीस साल तीस साल बाद शायद आपको ये भी सुनने को मिले कि जो भी हमारे बच्चे, हमारी नेक्स्ट जनरेशन है, वो अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में बैठी होगी, वो भी ये कहेगी कि हम शायद वहाँ से होकर आए हैं। तो आ, मैं आप सब लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूँ, मेरा आप सब लोगों से ये निवेदन है कि आ, इस मामले में ज़रूर कुछ करिए। आप दस बीस लोग आ, आप इसमें कमेंट में भी कर सकते हैं, मुझे फ़ोन भी कर सकते हैं। मैं हम चाहते हैं, प्रधान जी से भी इस विषय में बात हुई थी और सब लोगों से भी बात हुई कि आप सब लोग आएँ। और दूसरी दोस्तों बात आ रही है आजकल शादी विवाह की, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। मेरे पास करीब हर रोज़ डेली आ, किसी ना किसी का फ़ोन ज़रूर आता है, आ, जो विदेश में बैठे हैं या यहाँ पर बैठे हैं, रिश्ते नहीं हो पा रहे। बहुत बड़ा इशू है दोस्तों ये। और आ, जो इस इशू को फेस कर रहे हैं उनको पता है कि वो कितनी दिक्कत में आज की तारीख में। मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा, आग्रह करूंगा, मैंने पहले भी कुछ समय पहले एक इनिशिएटिव लिया था और दोबारा से आ, क्योंकि शायद मेरा मन इन्हीं कामों के अंदर लगता है तो मुझे अच्छा लगता है, मैं दोबारा से इस कार्य को करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ और कर भी रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ कि आ, इसकी शुरुआत की जाए और मैं इसकी शुरुआत करने को मैंने कर भी चुका हूँ और कर भी रहा हूँ और करूँगा भी। मैं चाहूँगा कि अगर आप भी इस समस्या से ग्रसित हैं, आपका भी कोई रिश्ता करने में कोई दिक्कत आ रही है, तो आप सब लोग अपने अपने प्रोफाइल, अपने जहाँ पे भी आप अमेरिका में रहते हो, कहीं भी रहते हो, अपना कंप्लीट प्रोफाइल, और खाली ये बातचीत से नहीं होगा कि हम बात कर लें, टेलीफोनिकली बात कर लें, ये कहीं ना कहीं हमें मिलना पड़ेगा। और मैं इस कार्य के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। आप मिलें, अपने बच्चों के प्रोफाइल के साथ मिलें और कहीं ना कहीं हम कोशिश करेंगे कि जब इस चीज़ की एक शुरुआत करेंगे तो और लोग इस कार्य से जुड़ेंगे। और जिस समस्या का, ये समस्या विकराल है, बहुत विकराल रूप धारण करने जा रही है। बच्चे बाहर चले गए हैं, बच्चियां भी बाहर जा रही हैं, कोई पीआर नहीं हो रहा। जो एक शादी की एक आम एज थी बीस से लेके बाईस साल, तेईस साल, चौबीस साल, वो आज एज बढ़कर कहीं ना कहीं तीस से पैंतीस साल पर ऑटोमेटिकली जा चुकी है। मैं चाहूँगा कि आप सब लोग इस मामले में सहयोग करें और कहीं ना कहीं अपनी पॉजिटिव फीडबैक, नेगेटिव फीडबैक जो भी आप इस विषय में बताना चाहें, करना चाहें, वो ज़रूर दें। और समाज इस मामले में इकट्ठा हो, चुनाव जल्दी हो और ये चुनाव राजनीति से ग्रसित ना हो। जो लोग इस संस्था को भी राजनीति में घसीटना चाहते हैं। और मैं बिल्कुल उनका विरोध करता हूँ, चुनाव में भी उनका विरोध होगा और जो उनकी ये मंशा है वो मंशा बिल्कुल साफ नज़र आ रही है, बिल्कुल क्लियर कट है, हर व्यक्ति को इस बारे में पता है। तो इस मामले में हमें कहीं ना कहीं एक्शन लेने की दोस्तों बहुत ज़रूरत है। बाकी दोस्तों आप खुश रहें, तरक्की करें, समाज भी तरक्की करे। मैं ये नहीं कहता कि बाहर ना जाएं, बाहर भी जाएं, लेकिन एक संतुलन हर चीज़ में बहुत ज़रूरी है। और जिस अवस्था से, मानसिक तनाव से माँ बाप और हमारे बच्चे गुजर रहे हैं, इसके लिए कहीं ना कहीं उनको एक संबोधन की, एक गाइडेंस की, एबल गाइडेंस की बहुत ज़रूरत है। और मैं चाहता हूँ कि आप इस विषय में ज़रूर कहीं ना कहीं, खाली चुनाव लड़ना ही हमारा ध्येय नहीं होना चाहिए और खाली प्रधान बनने से या कार्यकारिणी में आने से ही ऐसा नहीं है कि आप समाज की सेवा कर पाएंगे। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं, अगर आपके पास समय है और आप समाज को देना चाहते हैं तो आप शर्माएं नहीं, घबराएं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, आप बिल्कुल सामने निकल कर आएँ दोस्तों। किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे मेरे mobile number eight nine two nine four double two zero double two पर संपर्क कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया, अगर आपके दिमाग में कोई ऐसे प्रोफाइल हो तो आप ये प्रोफाइल व्हाट्सएप पर भेजें और व्हाट्सएप पर भेजने के बाद थोड़ी सी एक टेलीफोन के लिए टॉक करने के बाद हम पर्सनली एक दूसरे से मिलते हैं, इस चीज़ को आगे बढ़ाते हैं। और भगवान चाहेगा, गुरुजी चाहेंगे, गुरु ब्रह्मानंद जी का आशीर्वाद होगा तो हम इस मामले में भी कहीं ना कहीं कामयाब होंगे। शुक्रिया दोस्तों, ओम तत्सत, नमस्कार।